हाई फ्रेंड शिल्दा डॉट को में आपका स्वागत हैं आज हम आपके लिए जो रेसिपी लेकर आये हैं वो एनर्जी और ताजकी से भरपूर हैं उसका नाम है पपाया जूस या पपिता जूस इस वीडियो के नीचे लिंक पर क्लिक करके अपने मोबाइल पर सब्सक्राइब कीजिए शिल्दा यूटूब चैनल को और दबाएए इस बेल आईकॉन को या घंटी को हमारी लेटेस रेसिपी और टिप्स सबसे पहले देखने के लिए पपाया जूस या पपिता जूस वनाने के लिए हमें चाहिए पपिता, दूद, चीनी, रोज शर्बत या रुवजा, अनार के दाने और ड्राइफ रूट्स पपाया जूस या पपिता जूस बनाने के लिए एक बरतर में पपिता काटकर डाल देंगे अब इसमें दूद डाल देंगे अब इसमें आउशक तमसा चीनी डाल देंगे यहाँ पर हम हाफ कटोरी चीनी डाल रहे हैं अब इसमें 3-4 टीस्पून रोज शर्बत या रुवजा डाल सकते हैं अब इसको ग्राइंडर की साथा से अच्छी तरह ग्राइंड कर लेंगे अब एक ग्लास लेकर उसके बीस में थोड़े ड्राइफूर्स जाल देंगे और उसके पर पपिता का ग्राइंड किया हुआ जूस जाल देंगे अब इस पर अनार के दाने और ड्राइफूर्स जाल देंगे इस तरह ताजा पपिता जूस सर्फ करने के लिए तैयार है उमीद है आपका हमारी रेसिपी पसंद आई होगी जल्दी एक नई रेसिपी के साथ आपसे फिर मुलकात होगी तब तक के लिए बाई अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हम वीडियो के नीचे रेड सब्सक्राइब बटन को क्लिक कीजिए और बेल आइकोन को या गंटी को प्रेस करके सेंड और नॉटिफिकेशन को सेलेक्ट करके सेव बटन को दबाईए जिससे आपको हमारे नए वीडियो के बारे में सबसे पहले पता लग सके